अगर ऐसे कोई बिजनेस है जो हमेशा डिमांड में रहे और उसके कस्टमर्स हर एक जगह रहे, तो वो बिजनेस है लीकर का। मिनिमम 20 to 25% return देने वाले बिजनेस, कोविड में भी लोगों की लंबी लंबी लाइन लगने वाली बिजनेस और दुनिया का सबसे top most selling product वो है लीकर का। मेरी मानो कुछ लोग खाने के बिना रहते हैं लेकिन दारू के बिना नहीं। इस video में हम ये देखते हैं कि आप Maharashtra में FLBR2 license यानी Beer Shoppee license को कैसे अप्लाई कर सकते हैं। स्टार्ट से एंड तक पूरा प्रोसेस हम यहाँ पे दिखाएंगे। और हाँ, बाय the way, मैं काम करते वक्त दारू नहीं पीता। Beer Shoppee license सुन के आपको ये लगता होगा कि आप सिर्फ बियर बेच सकते हो, लेकिन ऐसा नहीं है। आप बियर और वाइन दोनों सील्ड बॉटल्स में बेच सकते हो। मैंने इस video को 5 पार्ट में डिवाइड किया हुआ है: basics, planning, requirements, application for license और चैलेंजेस। फर्स्ट स्टेप है बेसिक्स। सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि अल्कोहल हमेशा स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आती है, इसलिए आपको लाइसेंस के लिए Maharashtra के एक्साइज डिपार्टमेंट में अप्लाई करना पड़ता है। एक और चीज़, लीकर पे हमेशा वैट लगता है, GST नहीं, इसलिए आपको वैट रजिस्ट्रेशन भी करना पड़ेगा। नेक्स्ट स्टेप आती है प्लानिंग की। लाइसेंस अप्लाई करने के लिए आपके पास खुद का एक शॉप या फिर भाड़े का एक शॉप होना चाहिए, ये ज़रूरी है, जो एटलीस्ट 180 स्क्वायर फीट का हो और वो shop school, colleges, religious places से कम से कम 150 मीटर्स दूर हो और स्टेट हाईवे से और नेशनल हाईवे से एटलीस्ट 500 मीटर्स दूर हो। सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप आता है requirements की। बेसिक डिटेल्स में सबसे पहला आपको पर्सनल डिटेल्स चाहिए होता है, जैसे आधार कार्ड, पासपोर्ट और ड्राइविंग लाइसेंस। अगर आपका प्रोप्राइटरशिप फर्म है तो और कोई requirements नहीं चाहिए, लेकिन अगर आपका पार्टनरशिप फर्म है या LLP है तो रजिस्टर्ड पार्टनरशिप डीड या LLP documents ready रखना चाहिए। या आपका प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो कंपनी की MOA, AOA, resolution board of directors का और चैरिटी कमिश्नर से सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन चाहिए होता है। फिर आता है सॉल्वेंसी सर्टिफिकेट या बैंक गारंटी की बात। पहला ऑप्शन ये है कि जितना आपकी लाइसेंस फी आता है उसका एक FD bank में रख लो और बैंक से बैंक गारंटी का सर्टिफिकेट ले लेना, या फिर आप अपने प्रॉपर्टी या एसेट्स का डॉक्यूमेंट दिखाकर एरिया के तहसीलदार से एक सर्टिफिकेट ऑब्टेन कर लेना। इन दोनों में से एक चलेगा। नेक्स्ट आता है प्रॉपर्टी के डिटेल्स। अगर आपकी खुद की प्रॉपर्टी है तो प्रॉपर्टी की 7/12 चाहिए होता है। अगर 7/12 नहीं है तो प्रॉपर्टी कार्ड भी आता है, वो भी चलेगा।
अगर आपकी भाड़े की प्रॉपर्टी है तो 7/12 के साथ ओनर का NOC और रजिस्टर्ड लीज एग्रीमेंट चाहिए होता है। नेक्स्ट आता है NOC। अगर आपका दुकान ग्राम पंचायत के अंडर आता है तो आपको कंपलसरी NOC चाहिए, लेकिन अगर आपका दुकान नगर पालिका के अंडर आता है तो आपको NOC की ज़रूरत नहीं। कुछ महीने पहले तक ये कंपलसरी हुआ करता था, लेकिन अब नहीं। फाइनल requirements में completion certificate, location, site plan या उसका ब्लूप्रिंट, बाउंड्रीज यानी नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट, साउथ और स्केड्यूल ऑफ एरिया चाहिए होता है। ये सारे डिटेल्स आपको स्कैन करके रेडी रखना है, एक फ़ोटो और एक साइन के साथ। नेक्स्ट स्टेप आती है एप्लीकेशन प्रोसेस की। इसके लिए आपको Maharashtra स्टेट एक्साइज डिपार्टमेंट के वेबसाइट में जाना होगा। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आपको लॉगिन करना है। अगर आप न्यू यूज़र हो तो आपको पहले आपले सरकार का लिंक में जाकर रजिस्टर करना होगा। ये लिंक क्लिक करने के बाद यहाँ मैंने इंग्लिश लैंग्वेज चूज़ किया है और रजिस्टर का ऑप्शन चूज़ किया है। ये प्रोसेस बहुत ही सिंपल है और मैं इस पर ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा हूँ। रजिस्टर होने के बाद आपको लॉगिन करना है। लिस्ट ऑफ सर्विसेज में जाकर FLBR2 को सिलेक्ट करना है और ये फॉर्म आपको फिल करना है। ये फॉर्म काफ़ी सिंपल है और इसमें सिर्फ बेसिक डिटेल्स ही भरना है आपको। ये पेज सबमिट होने के बाद आपको नेक्स्ट पेज आएगा जहां आपको सारे स्कैन किया हुआ डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है। ये डॉक्यूमेंट्स हमने requirements में डिस्कस किया हुआ है। डॉक्यूमेंट्स के साइज़ और फॉर्मेट यहाँ मेंशन किया है। यहाँ मैंने आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए मेरे ही डिटेल्स डाला हुआ है। सारे डॉक्यूमेंट्स सबमिट करने के बाद आपको ये मैसेज आ जाएगा। इसके बाद आपको 24 रुपीज़ पे करना है। उसके बाद आपको एप्लीकेशन फ़ीस पे करना है 5000 रुपये का, ये वाली लिंक चूज़ करके। ये लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ये लिंक कुछ इस तरह दिखेगा। यहाँ मैंने पे विदाउट रजिस्ट्रेशन चूज़ किया है। यहाँ पेमेंट टाइप में फॉरेन लीकर एंड स्पिरिट्स को चूज़ करना है और फॉर्म आईडी में FLBR2 को चूज़ करना है। बाकी डिटेल्स काफ़ी इजी है और आप खुद ही फिल कर सकते हो। पेमेंट के बाद आपको चालान यानी रिसिप्ट मिल जाएगा, जिससे आपको Maharashtra स्टेट एक्साइज वेबसाइट पे अपडेट करना है इस तरह से। एप्लीकेशन करने के बाद SP rank officers की एक कमेटी होती है जो आपकी लाइसेंस एक्सेप्ट या रिजेक्ट करेगी। अगर आपका लाइसेंस रिजेक्ट हुआ तो उसका रीजंस भी मेंशन की जाती है, उस पर आप अपील भी कर सकते हो। अगर एक्सेप्ट हुआ तो आपको लाइसेंस मिल जाएगी। Vendor license fees. Vendor license fees हमेशा एरिया के पॉपुलेशन के हिसाब से होता है। ये रहा उसका स्लैब।
इसमें सबसे बड़ा चैलेंज आता है एजेंट्स एंड करप्शन की। मेरी बात मानो तो एजेंट से दूर ही रहना, और जहाँ तक करप्शन की बात हो तो नीचे दिए गए नंबर्स में कॉल करता है, एंटी करप्शन ब्यूरो का नंबर है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी। प्लीज़ शेयर, subscribe और like करना भूलना मत। तब तक के लिए चीयर्स।
Una mattina.